Welcome to Avision institute. Avision पे सबका स्वागत है। तो चलिए आज का जो सेशन है वो स्टार्ट करेंगे। उसके पहले आप लोग एक बार प्लीज़ देख लीजिए जो मेरा प्रीवियस वीडियोस है, ठीक है, नंबर सिस्टम के ऊपर, वो वाला एक बार वीडियो देख लीजिएगा, ठीक है। तो आज का सेशन होगा वो PERCENTAGE के ऊपर होगा। तो आप लोगों को हम बार बार एक चीज़ ही बोल रहे हैं कि आप लोगों का अभी कोरोना के लिए अभी एग्जाम सारे पोस्टपोन्ड है, ठीक है। जब ये सिचुएशन I guess खत्म, जल्दी ख़त्म हो जाएगा, तो जल्दी ख़त्म होने के बाद आप लोगों का बाकी जो पेंडिंग एग्जाम है वो एग्जाम जल्दी से दे देगा। सो, मैं आप लोगों को रिक्वेस्ट करूंगा कि घर में बैठ के पढ़ाई कीजिए, प्रिपरेशन लीजिए, ठीक है, मोटिवेट रहिए, ठीक है। तो ये हम लोगों का जो सेशन है वर्क वर्क फ्रॉम होम की तरह स्टडी फ्रॉम होम वाला सेशन है। तो स्टडी फ्रॉम होम वाला सेशन से आप लोग घर में बैठ के पढ़ाई कीजिए। जो जो डाउट है आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बोलिएगा, तो वो डाउट लेके भी हम लोग class Q and A session बनाएंगे, ठीक है। तो thank you. तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। तो आज का जो सेशन है PERCENTAGE के ऊपर है। तो हम लोग PERCENTAGE का जो सेशन है उसको हम लोग देखेंगे, उसके कंसेप्ट जानेंगे, उसके बाद क्वेश्चन भी करेंगे, ठीक है। Easy to moderate, moderate to hard question भी करेंगे, ठीक है। बहुत वेरियस टाइप का क्वेश्चन भी करेंगे। उसके साथ साथ कैलकुलेटिंग स्पीड कैसे इंक्रीज किया जाता है वो भी क्वेश्चन के साथ साथ हम बोलते जाएंगे। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो PERCENTAGE ये सारे लोगों को पता है PERCENTAGE मतलब क्या है। जैसे कि हम लोग बोलते हैं हंड्रेड परसेंट, हम लोग PERCENTAGE बोल के हंड्रेड वाला चीज दिमाग में आता है। क्यों हंड्रेड दिमाग में आता है? उसके जो चीज है वो क्या है, ये परसेंट से, ये सेंट वाला चीज से ये इसलिए हंड्रेड दिमाग में आता है। सेंट का जो मतलब है, सेंट का मतलब होता है हंड्रेड, ओके। और ये पर है ना, पर मतलब कैसे लिखते हैं, kilometre per hour, okay, metre per second. ये जब पर है, पर मतलब क्या है, बाई है। इसलिए कोई भी नंबर का PERCENTAGE, जैसे कि मान लीजिए फिफ्टी परसेंट है या फिर ट्वेंटी परसेंट है, ये PERCENTAGE के टाइम में जब हम लोग कन्वर्ट करते हैं PERCENTAGE को रियल नंबर में, तो फिफ्टी बाई हंड्रेड लिखते हैं हम लोग, या फिर ट्वेंटी बाई हंड्रेड लिखते हैं। बात क्लियर है? तो PERCENTAGE ऐसे ही आता है, इसलिए बाई आता है, नाम में ही चीज है, ओके। तो हम लोग जानेंगे, हम लोग को PERCENTAGE जो पढ़ाई करना है, ट्रिक से पढ़ाई करना है, लॉजिक से पढ़ाई करना है, ठीक है, स्मार्टर अप्रोच से पढ़ाई करना है। तो देखिए एग्जाम में ऐसा तो नहीं आएगा twenty percent, thirty percent, fifty percent वाला चीज। एग्जाम में क्या आएगा वो रिलेटेड पढ़ाई करना है, ठीक है। जो पढ़ेंगे वो कंक्रीट पढ़ेंगे, अच्छा पढ़ेंगे, जैसे कि एग्जाम आराम से क्रैक हो जाए, ठीक है। तो जैसे कि हम लोगों को बहुत सारी चीज देखने को मिलता है क्वेश्चन में, देखेंगे जैसे कि thirty three point three three percent है या फिर आपका twenty fourteen point two by seven percent है, ऐसे मिलता है, या फिर fourteen point two eight percent ऐसा मिलता है, ठीक है। ये सारा जब पॉइंट वाला फ्रैक्शन है, फ्रैक्शन वाला जो PERCENTAGE है, इसको हैंडल करना भी हम लोगों को सीखना पड़ेगा, तब हम लोगों को क्वेश्चन सॉल्व बहुत जल्दी हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज बोलने के पहले कुछ चीज पहले बोल देते हैं, जैसे कि मान लीजिए कोई भी नंबर, कोई भी नंबर जैसे कि A is 20% of B, इसका मतलब क्या है, A is 20% of B, ये लाइन का मतलब है A is मतलब इक्वल टू 20%, मतलब परसेंट होगा क्या होगा बाई 100, ऑफ मतलब इनटू, मतलब ये है 20% बी का, मतलब बी का वैल्यू 40 होगा तब ए का वैल्यू क्या होगा, 8 होगा। बात क्लियर है? देखिए बी का वैल्यू 40 है मान लीजिए, तो अब ए का वैल्यू क्या होगा, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा, ए का वैल्यू हो जाएगा 8। बात क्लियर है? मतलब A is 40% of B, ये मतलब यही है, ठीक है। तो हम लोग 20%, सॉरी, 20% ऑफ बी मतलब क्या है, 8 होगा, ठीक है। 20% या फिर 40% या फिर 50%, जैसे कि ये वाला नंबर से ये वाला नंबर को PERCENTAGE में कन्वर्ट करना बहुत ईजी होता है, रेदर देन आपको 33.33% या फिर sixteen whole two by three percent इसको, तो उसको कैसे करेंगे वो भी बोलेंगे, ठीक है, एक एक करते करते बोलेंगे। ओके, लाइक क्वेश्चन में क्या देता है कि if x is 80% of y, देखिए क्वेश्चन में क्या क्या देता है, x is 80% of y, what is what what percent, uh, what is what percentage is, percentage लिख देते हैं, what percentage is x of y, अच्छा ऑफ नहीं, is what percentage of x, sorry is y, ठीक है, what percentage of x is y, question मतलब ये है, तो बोल रहा है कि x is 80% of y, what percentage of x is y, ठीक है। अब देखिए चीज को, तो इसको इस टाइप का जब क्वेश्चन मिलता है इसको कैसे देखते हैं हम लोग, सॉल्व करने का टेक्निक क्या है, हम क्या बोलते हैं, x is 80% of y, मतलब क्या होगा 80 बाई 100 ऑफ y, बात क्लियर है, ठीक है। अब क्वेश्चन में क्या बोला, what percentage of x is y, अब देखिए मान लेते हैं ए PERCENTAGE है, ठीक है, a percentage of x, a percentage of x equal to y, ठीक है। देखिए इसको देखिए समझिए, ठीक है, ए परसेंट मतलब a by hundred of x equal to y, ठीक है। अब इसको देखते हैं, इसमें क्या होगा, x बाई वाई क्या आ जाएगा आपका 80 बाई हंड्रेड, मतलब ये आ जाएगा फोर बाई फाइव, ट्वेंटी से सिंप्लीफाई करेंगे तो फोर बाई फाइव आएगा, मतलब x का वैल्यू 4, y का वैल्यू 5, बात क्लियर है, x का वैल्यू 4, y का वैल्यू 5, देखिए तो ठीक है। कोई भी नंबर ऐसे है जब रेशियो में होता है तब हम लोग ऐसे बोलते हैं ना, x proportional to four, y proportional to five. मतलब देखिए ऐसा नहीं है कि x का एग्जैक्ट वैल्यू चार है या फिर y का एग्जैक्ट वैल्यू पांच है, ऐसा नहीं है। मतलब ये दोनों नंबर से कोई भी एक नंबर से सिंप्लीफाई करने के बाद ये चार बाई पांच मिला है, ठीक है। वो आपका ट्वेंटी भी हो सकता है, टेन भी हो सकता है, फिफ्टीन भी हो सकता है, कोई भी नंबर हो सकता है। मतलब ये बोलना चाह रहा है कि x का जो वैल्यू होगा चार के प्रोपोर्शन में है, y का जो वैल्यू होगा पांच के प्रोपोर्शन में है, ठीक है। तो x के जगह हम लोग क्या पुट कर सकते हैं, चार को, y के जगह पांच को, a बाई हंड्रेड, ठीक है। चार से हंड्रेड कितना में जाएगा, पच्चीस में जाएगा, सो ए इक्वल टू कितना आ जाएगा ना, वन ट्वेंटी फाइव परसेंट आ जाएगा। तो बात क्लियर है। तो क्या है कि if x percent is eighty percent of y, what is the percentage of x is y, clear है चीज। अब देखिए हम क्या किया, ऐसा कन्वेंशनल वे में सॉल्व किया, ठीक है। तो इसको हम शॉर्टकट में कैसे कर सकते हैं, अब वो देखिए कैसे शॉर्टकट में कर सकते हैं हम लोग, ठीक है, देख लीजिए। अब देखिए x डिनोट कितने के कर रहा है, चार को कर रहे हैं, y डिनोट कितनों के पर कर रहा है, पांच को कर रहे हैं, ठीक है। क्या बोला है, what percentage of x is y, ठीक है। हमको y को फाइंड आउट करना है ना, तो y by x into y, y कितना है पांच, x कितना है चार, इंटू हंड्रेड, चार से हंड्रेड काटेगा आपको आप पच्चीस में, तो five into twenty five is equal to one twenty five. बात क्लियर हुआ। What percentage of x is y, x का कितना परसेंट y है, तो मतलब y बाई एक्स कितना ऑफ, ऑफ कितना percent of x that is y है, तो y by x equal to hundred, क्योंकि देखिए सेम चीज है, हम इधर को इधर लेके जाएंगे ना, हम x को ऐसे लेके जाते हैं, x बाई सॉरी इसको ऐसे लिखते हैं, a को ऐसे लिखते हैं ना, y by x into hundred, देखिए हंड्रेड के ऊपर y बाई एक्स, बात तो वही है, सेम ही चीज है। तो बात क्लियर हुआ, ये लाइन का मतलब क्लियर हुआ चीज, ठीक है। अब देखिए देखिए अस्सी परसेंट है आप लोग आराम से कर पा रहे हो, ठीक है। मान लीजिए अस्सी परसेंट के जगह आपको sixteen whole two by three percent दे देता, तब क्या करते, अस्सी परसेंट के जगह आपको दे दिया है sixteen whole two by three percent, इसको कैसे करते। अब देखिए इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, देखिए इसको अब ऐसे लिख सकते हैं, ऐसा नहीं है कि sixteen whole two by three percent है, इसको तोड़ना पड़ेगा तो फिफ्टी बाई थ्री परसेंट आएगा, ठीक है। तो ऐसे आपको करना पड़ेगा x equal to fifty by three into hundred, ठीक है, सॉरी नीचे हंड्रेड होगा, PERCENTAGE बोला है ना, नीचे हंड्रेड होगा, इंटू वाई, सॉल्व करने के बाद ये हो जाएगा। लेकिन देखिए इसमें टाइम बहुत ज्यादा लगेगा, ठीक है, इसमें टाइम बहुत ज्यादा लगेगा। इसको जल्दी सॉल्व करने का टेक्निक क्या है आप वो जानना पड़ेगा। देखिए जब भी क्वेश्चन में ऐसा फ्रैक्शन वैल्यू दे देगा, इसको कैसे हम लोग को सॉल्व करना पड़ेगा। अब देखिए चीज को आराम से देखिए, हम लोग क्या जानते हैं कि हंड्रेड परसेंट मतलब क्या होता है, हंड्रेड बाई हंड्रेड। क्यों बाई आ रहा है, PERCENTAGE के लिए बाई आ रहा है, मतलब क्या है एक, ठीक है। फिफ्टी परसेंट मतलब क्या होता है, फिफ्टी बाई हंड्रेड। क्यों बाई आ रहा है, नहीं PERCENTAGE के लिए बाई आ रहा है, equal to one by two.
फिफ्टी हो गया। सिमिलरली आपका फोर्टी परसेंट क्या होगा, फोर्टी परसेंट होगा फोर्टी बाई हंड्रेड कटेगा टू बाई फाइव, ठीक है। तो ये बेसिकली क्या हो रहा है, हम लोगों को PERCENTAGE से, PERCENTAGE से हम लोगों को क्या आ रहा है ना, फ्रैक्शन वैल्यू या फिर नंबर में, इंटीजर नंबर में आ रहा है, राइट। फोर्टी परसेंट से two by five, fifty percent से वन बाई टू, राइट। बात क्लियर है। तो आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, ये हंड्रेड परसेंट के जो फ्रैक्शन वैल्यू है ये भी याद रखना पड़ेगा, as well as fraction value से PERCENTAGE वैल्यू भी याद रखना पड़ेगा। कैसे याद रखेंगे, कैसे बनाएंगे, वो आज हम बोलेंगे आप लोगों को, ठीक है। चलिए देखते हैं। देखिए हम लोग क्या जानते हैं, एक बराबर क्या होता है, हंड्रेड परसेंट होता है। थोड़ा देर पहले ही बोले थे hundred percent by hundred equal to एक। वन बाई टू क्या होता है आपका, फिफ्टी परसेंट होता है, ठीक है। वन बाई थ्री क्या होता है आपका, thirty three whole one by three percent होता है, या फिर thirty three point three three percent होता है, ठीक है। हम पहले लिखते जाएंगे उसके बाद बोलेंगे कैसे आ रहा है, ठीक है। वन बाई फोर क्या होता है, ट्वेंटी फाइव परसेंट होता है, <clears throat> ट्वेंटी परसेंट होता है, ठीक है, ठीक है। अब इधर लिखते हैं चीज को, इसको ऐसे लिख देते हैं, तो टेन परसेंट ही होगा, वन बाई इलेवन। देखिए हमको ये वैल्यू के साथ साथ ये वैल्यू भी याद रखना पड़ेगा, क्योंकि क्वेश्चन में सिक्सटीन पॉइंट सिक्स सेवन भी दे सकता है या फिर sixteen whole two by three भी दे सकता है, ठीक है। ये कैसे याद रखेंगे, सारा चीज हम बोलते जाएंगे एक एक करके, ठीक है। वन बाई ट्वेल्व क्या होगा, ठीक है, वन बाई फिफ्टीन तक खत्म करते थे, उसके बाद बाकी हम बोलते जाएंगे, ठीक है।
ओके, ये है आप लोगों का वन से लेकर वन बाई फिफ्टीन तक, हम वन से लेकर वन बाई हंड्रेड तक भी बोल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। इतना तक हम बोलेंगे, बाकी चीज आप लोगों को सिखाएंगे कैसे निकालना पड़ता है, ठीक है। चीज देख लीजिए एक बार आराम से, ठीक है। अब देखिए हम लोग कैसे निकाल लेते हैं ये वाला चीज, अब देखिए फॉलो कीजिए। हम ये बाकी पोर्शन पूरा रब कर देते हैं, ठीक है। हर एक फ्रैक्शन को देखेंगे, सीखेंगे कैसे हम लोग ऐसे फ्रैक्शन वैल्यू से PERCENTAGE वैल्यू डायरेक्ट निकाल लेते हैं। देखिए इन जनरल फ्रैक्शन वैल्यू से PERCENTAGE वैल्यू कैसे निकाल लेते हैं, जैसे कि वन बाई टू है, PERCENTAGE से फ्रैक्शन कैसे निकाल लेते हैं, जैसे कि फिफ्टी परसेंट है तो मतलब फिफ्टी बाई हंड्रेड करते हैं, राइट, तब फ्रैक्शन मिल जाता है। तो सिमिलरली फ्रैक्शन जब होगा तो PERCENTAGE कैसे निकाल लेंगे, इसमें बाई करना पड़ रहा है, मतलब इसमें कितना करना पड़ेगा, गुना, that is one by two into hundred, that is equal to fifty percent. तो बात क्लियर है, PERCENTAGE से फ्रैक्शन करने के लिए हमको क्या करना पड़ रहा है, डिवाइड बाई हंड्रेड। सिमिलरली फ्रैक्शन से PERCENTAGE करने के लिए क्या करना पड़ेगा हम लोगों को, मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड। यही है फंडा। अब एक चीज फॉलो कीजिए तो वन बाई थ्री को इंटू हंड्रेड करेंगे थर्टी थ्री पॉइंट थ्री थ्री आ जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। वन बाई सिक्स को हंड्रेड करेंगे तो हंड्रेड बाई सिक्स आएगा, तो छोटा करने के बाद आ जाएगा सिक्सटीन पॉइंट सिक्स सेवन। तो ये सारा चीज, या फिर जितना बड़ा फ्रैक्शन में जाएंगे तो ये सारा चीज करने में टाइम तो लगेगा, टाइम कंज्यूमिंग है, क्योंकि हम लोग को एग्जाम में एक एक मैथ्स को करना है दस से बीस सेकंड के अंदर अंदर, ठीक है, ज्यादा टाइम देना नहीं है। इजी मैथ्स होगा तो और भी टाइम कम लगाना पड़ेगा, लाइक that. तो इसको याद रखना तो जरूर पड़ेगा, उसके साथ साथ कैसे याद रखेंगे, कैसे ये बनाते हैं जल्दी, वो भी आज बोलेंगे। अब देखिए चीज को, तो हम लोगों को पता है फ्रैक्शन से PERCENTAGE आने के लिए मल्टीप्लाई करना पड़ रहा है, PERCENTAGE से फ्रैक्शन करने के लिए डिवाइड करना पड़ रहा है। अब ऐसे ऑड वाला चीज देखेंगे कि one by four, twenty five, one by five, ये सारा नहीं देखेंगे, ये बहुत ईजी है। लेकिन जो चीज हम लोग को दिक्कत देगा, ठीक है, जैसे कि नीचे प्राइम नंबर आ जाएगा, तब क्या होता है हम लोग को डिवाइड करने में दिक्कत आता है हंड्रेड से, ठीक है। तो कैसे करेंगे देखिए, वन बाई थ्री को कैसे थर्टी थ्री पॉइंट थ्री थ्री या फिर thirty three whole one by three percent लिखेंगे। आप देखिए चीज को, वन बाई थ्री है, ठीक है, मोटो क्या होगा, अब देखिए डिनोमिनेटर में थ्री है, थ्री से कितना गुना करने पर वो सौ के पास आएगा, चीज आराम से सुनिए, तीन से कितना गुना करने पर वो सौ के पास आएगा, तीन के थर्टी थ्री मल्टीप्लाई करेंगे तो वो सौ के पास आएगा, सौ से ज्यादा नहीं, सौ के पास बोले नीचे, ठीक है, अपर लिमिट नहीं लोअर लिमिट को बात बोले, ठीक है। तो इसको थर्टी थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे वो कितना आ जाएगा, नाइनटी नाइन आएगा।
राइट। जब 99 आ गया है तो 99 100 से कितना कम है, 99 100 से एक कम है, तो वो एक बटे का न्यूमरेटर में और ये तीन है डिनोमिनेटर में चला जाएगा। बात क्लियर हुआ? तो 33 होल वन बाई थ्री परसेंट। अच्छा, वन बाई थ्री का जो फ्रैक्शन पॉइंट में डेसिमल में वैल्यू जो होता है वो होता है पॉइंट थ्री थ्री, इसलिए हम लोगों को आ जाता है thirty three point three three percentage. बात चीज क्लियर हुआ कैसे ये चीज आ रहा है? चलिए दूसरा और एक एग्जांपल से इस चीज को और भी जानेंगे, ठीक है। आप देखिए, अब देखते हैं वन बाई सिक्स का, ठीक है। अब देखिए फॉलो कीजिए, वन बाई सिक्स है तो वन बाई सिक्स है, इसका PERCENTAGE कैसे कन्वर्ट करेंगे? सिक्स से कितना गुना करने पर वो सौ के पास जाएगा। देखिए सिक्स को हम लोग सिक्सटीन से मल्टीप्लाई करेंगे वो जाएगा कितना, तो नाइन्टी सिक्स होगा, राइट। सिक्सटीन इंटू सिक्स करेंगे वो आ जाएगा क्या, सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स का six, carry three, six one two one one six plus six nine, तो नाइन्टी सिक्स आ जाएगा। मतलब सिक्स से सिक्सटीन मल्टीप्लाई करेंगे वो क्या आ जाएगा, नाइन्टी सिक्स आ जाएगा। नाइन्टी सिक्स सौ से कितना कम है, ninety six is four lesser than hundred, right. तो चार कम है, ऊपर में चार बैठेगा नीचे छह बैठेगा, बात खत्म हो गया। अब देखिए चार और छह है, न्यूमरेटर में चार है डिनोमिनेटर में छह है, तो इसको हम लोग देखिए सिंप्लीफाई कर पाएंगे, दो से सिंप्लीफाई कर पाएंगे। तो दो से जब सिंप्लीफाई करेंगे तो दो से सिंप्लीफाई कर देते हैं, इसको दो आ जाएगा, इसमें तीन, that is equal to sixteen point sorry sixteen whole two by three percent आ गया। देखिए sixteen whole two by three percent आ गया। अब देखिए इसको कैसे पुट करेंगे, देखिए हम लोग क्या बोले थे, वन बाई थ्री का, वन बाई थ्री का जो पॉइंट में वैल्यू आता है that is point three three, तो मतलब वन बाई थ्री का जब होगा पॉइंट थ्री थ्री तो टू बाई थ्री का कितना आ जाएगा ना पॉइंट सिक्स सिक्स, हाँ या ना। तो ये कि point six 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 करके जाएगा, बेसिकली नॉन इटरेटिंग नंबर है, ठीक है। इटरेटिंग मतलब ये मतलब खत्म ही नहीं होगा, कंटिन्यूअस सिक्स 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 करके जाएगा। तो इसको स्टॉप करने के लिए हम लोग को टर्मिनेट करने के लिए डेसिमल के बाद दो डेसिमल प्लेस में क्या लिखते हैं, पॉइंट सिक्स सेवन लिख देते हैं। तो मतलब ये हो जाएगा आपका सिक्सटीन पॉइंट सिक्स सेवन। बात क्लियर हुआ चीज, ठीक है। क्या कर रहे हैं हम लोग, वन बाई सिक्स है, सिक्स को कितना गुना करने पर सौ के पास आएगा, सिक्सटीन, ओके सिक्सटीन हम लोग गुना कर दिया, सौ से कितना कम है sixty, that is ninety six, that is four कम है, ऊपर में फोर, नीचे क्या आ जाएगा ये सिक्स। अब देखिए सिंप्लीफाई कर पाएंगे तो सिंप्लीफाई कर दीजिए, that is sixteen whole two by three, sixteen whole two by three percent है, one by three percent equal to point three three, तो sixteen whole two by three percent equal to sixteen point six seven percent. बात क्लियर हुआ, ओके। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट में जाते हैं और एक देखते हैं एग्जाम्पल। अब देखिए वन बाई सेवन का, ठीक है, वन बाई सेवन का। अब देखिए सेवन से कितना गुना करने पर वो सौ के पास जाएगा। अब देखिए हम लोग जानते हैं सेवन का टेबल में फोर्टीन से गुना करेंगे तो नाइनटी एट होगा, राइट। तो नाइनटी एट होगा तो नाइनटी एट सौ से कितना कम है, दैट इज टू, तो टू, टू ऊपर में बैठेगा, सात नीचे चला जाएगा, तो fourteen whole two by seven percent हो जाएगा। अच्छा fourteen whole two by seven percent हो गया। अच्छा one by seven, one by seven का वैल्यू जो है, वन बाई सेवन का जो वैल्यू है पॉइंट वन फोर है, वन बाई सेवन का वैल्यू है वन पॉइंट वन फोर। अच्छा, टू बाई सेवन का तो वैल्यू कितना होगा, point one four into two, that is equal to point two eight. तो मतलब इसका हो जाएगा आपका फोर्टीन पॉइंट टू एट परसेंट। बात क्लियर हुआ, चीज कैसे आ रहा है? तो आपको ये वैल्यू के साथ साथ ये वैल्यू भी याद रखना पड़ेगा। अब देखिए ये वैल्यू आप लोग आराम से निकाल पाएंगे क्योंकि हम लोग ट्रिक बोल दिया, सात से कितना गुना पड़ने पर सौ के पास जाएगा, तो फोर्टीन मल्टीप्लाई करेंगे सौ के पास जाएगा, दो बचेगा तो दो ऊपर नीचे सात। बात क्लियर हुआ, ठीक है। तो और एक एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे कि वन बाई नाइन, ठीक है। वन बाई नाइन होगा, क्या होगा, सिर्फ सेम चीज करेंगे, नाइन से कितना गुना करने पर सौ के पास जाएगा। अब देखिए इलेवन मल्टीप्लाई करेंगे तो दैट इज आपका हंड्रेड के सामने जाएगा, कितना आ जाएगा, दैट इज नाइनटी नाइन, नाइनटी नाइन आ जाएगा। नाइनटी नाइन सौ से कितना कम है, एक कम है, ऊपर एक नीचे नौ, ठीक है। बात क्लियर हुआ। अच्छा, ये वन बाई नाइन का जो पॉइंट में वैल्यू है दैट इज पॉइंट वन वन है, दैट इज हम बोल सकते हैं eleven point one one percent. Okay, चीज क्लियर हुआ। नेक्स्ट में देखते हैं, अब वन बाई इलेवन है। अच्छा, वन बाई इलेवन है, इलेवन से कितना गुना करने पर नौ सौ के पास जाएगा, दैट इज नाइन, ठीक है। नाइन गुना करेंगे कितना कितना आएगा, नाइनटी नाइन आएगा, तो कितना कम है, एक कम है, ऊपर एक नीचे इलेवन। वन बाई इलेवन का डेसिमल वैल्यू कितना होता है, पॉइंट जीरो नाइन आता है, ठीक है। तो मतलब nine whole one by eleven का होगा nine point zero nine percentage. चलिए अब देखते हैं वन बाई ट्वेल्व का। वन बाई ट्वेल्व में क्या होगा, ट्वेल्व से कितना गुना करने पर सौ के पास जाएगा, दैट इज एट हो गया। एट होगा तो कितना होगा, नाइनटी सिक्स होगा। कितना कम है सौ से, वो चार कम है, ऊपर चार नीचे बारह। ओके, फोर से ट्वेल्व जाएगा, कितना में जाएगा आपको वन बाई थ्री, तो मतलब हो जाएगा eight point eight by one by eight whole one by three percent. अच्छा, वन बाई थ्री का वैल्यू क्या जानते हैं हम लोग, zero point three three, that means ये हो जाएगा eight point three three percentage. बात क्लियर है? ओके, अब जाते हैं वन बाई थर्टीन में, सेम फंडा है, थर्टीन से कितना गुना करने पर सात के हंड्रेड के सामने जाएगा, दैट इज सात, सात मल्टीप्लाई करेंगे कितना आ जाएगा, नाइनटी वन, नाइनटी वन हो जाएगा, मतलब कितना कम है नाइनटी वन हंड्रेड से, नौ कम है, नाइन बाई थर्टीन, तो seven whole nine by three thirteen percent. अब देखिए nine by thirteen, nine by thirteen का जो वैल्यू है जीरो पॉइंट सिक्स नाइन है, दैट मीन्स ये हो जाएगा सेवन पॉइंट सिक्स नाइन परसेंट। बात क्लियर हुआ, चीज कैसे हो रहा है अब लोगों को बात क्लियर हुआ, ठीक है। अब देखिए बेसिकली थर्टीन ये जो नंबर है इसके बाद और भी नंबर होगा, ठीक है। हम ओनली टू डेसिमल प्लेस तक ही हम लोग देख रहे हैं, ठीक है। तो आप लोगों को याद ये सारा चीज रखना पड़ेगा। तो ये देखिए कुछ क्वेश्चन में देखिए, जैसे कि आप लोगों का thirteen point three three percent दे सकते हैं, Sixteen point six seven percent दे सकता है, fourteen whole two by eight percent, fourteen point two eight percent दे सकता है, इलेवन पॉइंट वन वन परसेंट दे सकता है, नाइन पॉइंट जीरो नाइन परसेंट भी दे सकता है, एट पॉइंट थ्री थ्री परसेंट भी दे सकता है। लेकिन हम क्वेश्चन में कभी ये सेवन पॉइंट सिक्स नाइन परसेंट देखे नहीं अभी तक, ठीक है। फिर भी आप लोगों के लिए हम ये चीज बोलते जा रहे हैं, ठीक है। आप लोगों को कभी भी क्वेश्चन में आ जाए तो आप लोग छोड़ के मत आइएगा, ठीक है। अब देखते हैं वन बाई फोर्टीन का, क्लियर। वन बाई फोर्टीन में क्या होगा, देखिए फोर्टीन से कितना मल्टीप्लाई करने पर सौ के पास जाएगा, दैट इज सेवन, ओके। सात मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा नाइनटी एट, कितना बचेगा दो, तो टू बाई फोर्टीन। अब देखिए टू बाई फोर्टीन जाएगा वन बाई सेवन, तो क्या आ जाएगा ये seven whole one by seven percent, clear. अच्छा हम वन बाई सेवन का कितना बोले थे हम लोग, पॉइंट वन फोर बोले थे वन बाई सेवन का डेसिमल वैल्यू, दैट मीन्स ये हो जाएगा आपका seven point one four percentage. Clear है चीज। चलिए वन बाई फिफ्टीन का भी देख लेते हैं, ठीक है। फिफ्टीन से कितना गुना करने पर सौ के पास जाएगा, सिक्स, दैट इज नाइनटी आ जाएगा। नाइनटी होगा तो कितना कम है, नाइनटी सौ से टेन कम है, तो ऊपर टेन नीचे फिफ्टीन, फाइव से जाएगा दो नीचे तीन, तो six whole two by three percent. अब देखिए वन बाई थ्री का वैल्यू क्या बोले थे, पॉइंट थ्री थ्री बोले थे, तो टू बाई थ्री कितना होगा, सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स परसेंट या फिर six point six seven percentage. बात क्लियर हुआ? तो हम लोग कैसे इस चीज को बना रहे हैं, ठीक है। सिर्फ रट्टा मारने की जरूरत नहीं है, आप लोग जान के कीजिए, आराम से हो जाएगा, ठीक है। चलिए और एक एग्जाम्पल देखते हैं, ठीक है। अब देखिए फिफ्टीन तक तो हो गया, अब देखिए कोई और ऑड नंबर एग्जाम्पल देखते हैं। देखिए फॉलो कीजिएगा तो आराम से ये चीज हो जाएगा, ठीक है। एग्जाम में आप लोगों को दिक्कत में क्या देख सकते हैं, जैसे कि डिनोमिनेटर में कोई प्राइम नंबर आ जाए तब ये दिक्कत वाली बात होगा, लेकिन देख के आप लोग पहचान भी पाएंगे। देखिए क्यों पहचान पाएंगे। अब देखिए वन बाई ट्वेंटी थ्री का बोला है, ठीक है। अब देखिए ट्वेंटी थ्री क्या है, प्राइम नंबर है, तो इसका PERCENTAGE बनाएंगे, क्या बनाएंगे, ट्वेंटी थ्री से कितना गुना करने पर चार के सौ के पास जाएगा। अब देखिए चार मल्टीप्लाई करेंगे कितना आ जाएगा, देखिए twenty three into four, four three twelve का two carry one, four two eight plus one nine, ninety two आ जाएगा। नाइनटी टू सौ से कितना कम है, आठ कम है, तो ऊपर आठ नीचे ट्वेंटी थ्री। आप फॉलो कीजिए, प्राइम नंबर ओनली नंबर है जिसको हम लोग सिंप्लीफाई नहीं कर पाते हैं, राइट। नीचे जो बैठेगा तो हम लोगों को दिमाग में लगाना पड़ेगा ट्वेंटी थ्री नीचे बैठ रहा है, मतलब ये चीज वन बाई ट्वेंटी थ्री या फिर कोई टू बाई ट्वेंटी थ्री या फिर वन फोर बाई ट्वेंटी, ऐसा कोई नंबर है, मतलब डिनोमिनेटर में ट्वेंटी थ्री है, बात वही है। फ्रैक्शन में डिनोमिनेटर जो भी होगा वो नीचे बैठेगा, ठीक है। अब देखिए आप लोगों को याद रहेगा four whole eight by twenty three, तो कोई टेंशन का बात ही नहीं है। जैसे कि फॉलो कीजिए एक चीज, वन बाई इलेवन में क्या हो रहा था, nine whole one by eleven, follow कीजिए तो इलेवन डायरेक्ट बैठ रहा था। लेकिन ट्वेल्व के केस में देखिए क्या हो रहा है, एट होल वन बाई थ्री। क्यों एट होल वन बाई थ्री बैठ रहा था? एट ट्वेल्व से नाइनटी सिक्स, फोर बैठेगा ऊपर, नीचे क्या बैठेगा ट्वेल्व। ट्वेल्व प्राइम नंबर नहीं है, कंपोजिट नंबर है, इसलिए सिंप्लीफाई हो रहा है चार से, दैट्स वाई ये वन बाई थ्री हो रहा है। बात क्लियर है? तो क्वेश्चन में क्या दे सकते हैं आप लोगों को दिक्कत करने के लिए? प्राइम नंबर दे सकते हैं, और आप लोगों को दिक्कत करने की जरूरत भी नहीं है। प्राइम नंबर ओनली नंबर होता है जो काटा नहीं जा सकता, तो मतलब ये आप लोगों का एक आशीर्वाद हो गया है प्राइम नंबर से देना, राइट? क्लियर है चीज कैसे इसको हैंडल करना है? अब चीज को देखिए, आप मान लीजिए क्वेश्चन में दिया हुआ है 108.33%, ओके, 108.33%। देखिए आप लोग सीखिए कैसे PERCENTAGE को हैंडल करना है। पहले एक बार ये सीख जाएंगे ना PERCENTAGE को हैंडल करना कैसे करना पड़ता है, तो क्वेश्चन अपने आप इजीली सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए 108.33% है, देखिए होल्ड तो कैसे आपको हैंडल करना है, 100 प्लस 8.33% होगा, ओके, 100 प्लस 8.33% होगा, एक सेकेंड। अब देखिए 100% मतलब क्या जानते हैं हम लोग, एक जानते हैं, <clears throat> और 8.33% मतलब क्या होता है, eight whole one by three percent होता है। अच्छा ये eight whole one by three किसके लिए आता है ना, एक बाई बारह के लिए आता है, <clears throat> हाँ या ना। तो मतलब इसका जो फ्रैक्शन वैल्यू हो जाएगा आपका हो जाएगा थर्टीन बाई ट्वेल्व। बात क्लियर हुआ? तो हम लोग ऐसे भी हम लोग फ्रैक्शन वैल्यू निकाल पाएंगे। क्लियर है? लाइक आपको और एक एग्जांपल लेते हैं, <clears throat> 28.56% का फ्रैक्शन वैल्यू क्या होगा, ठीक है, आप फॉलो कीजिए 28.56% का। अब देखिए हम लोग ये 28.56% को ऐसे लिख सकते हैं क्या, 2 इंटू 14.28% लिख सकते हैं, क्योंकि देखिए 2 into fourteen that is equal to 28, 2 into twenty that is equal to point five six, right. तो मतलब हम लोग जानते हैं 14.28% का जो वैल्यू होता है वो होता है वन बाई सेवन का, तो 2 इंटू वन बाई सेवन कितना हो जाएगा, दैट इज टू बाई सेवन। बात क्लियर है? तो हम लोग चाहे तो ऐसे कभी भी नंबर से ये चीज दे सकता है। जैसे कि मान लीजिए आपका 16.66% दे दिया, तो क्या लिख सकते हैं हम लोग इसको, 2 इंटू 33.33%, हाँ या ना। तो 2 इंटू 33.33% मतलब हम ये बोल सकते हैं <clears throat> टू थर्टी थ्री पॉइंट थ्री थ्री का होता है फ्रैक्शन में one by three, that is equal to two by three, हाँ या ना। या फिर ऐसे भी हम लोग बोल सकते हैं six into eleven point one one percent, right. तो six into eleven point one one percent का वैल्यू कितना होता है, वन बाई नाइन।
छोटा करेंगे तीन से जाएगा दो, ये जाएगा तीन, तो देखिए फिर से टू बाई थ्री आ रहा है। तो कुछ नहीं है, जैसे ये कंपोजिट नंबर होता है, सिमिलरली ये जो PERCENTAGE होता है कंपोजिट PERCENTAGE होता है, मतलब दो एक PERCENTAGE को सर्टेन नंबर से मल्टीप्लाई करने के बाद एक ऐसा PERCENTAGE मिलता है। तो हम लोगों को टेंशन करने का जरूरत नहीं है, PERCENTAGE ये ऐसा बड़ा बड़ा PERCENTAGE देगा आपको, सिर्फ घुमाने के लिए देगा। आप लोग सीख गए कैसे इसको आराम से हैंडल करना है, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए एक एग्जाम्पल से शुरू करते, क्वेश्चन में बोला है ए इज 25%, अच्छा ए का ए, आ, अच्छा ऐसे लिखते हैं, ए का length is the length of A is 25% of B, ऐसे बोला है। A length of the length of A is 25% of B, ठीक है, length of A is 25% of B, okay, 20% more than, देखिए और भी अच्छा बनाते हैं, more than B, more than B, इसको और भी अच्छा बनाते हैं, the length of A is 25% more than B, ठीक है। How much percent of B is less than A, ठीक है, how much percent of B is less than A. अब देखिए चीज को देखिए, 25% मोर है, हम लोग क्या जानते हैं 25% का फ्रैक्शन हम लोग क्या जानते हैं, <clears throat> इट इज 1/4, मतलब ए का वैल्यू 4 होगा, बी का, ए का वैल्यू 4 नहीं है, देखिए A is 25% more than B, ठीक है, ए बी से 25% मोर है, ओके फॉलो कीजिए, मोर देन बी, जैसे कि ऐसे लिखे जाएगा देन बी, टू बी या फिर टू या फिर देन के बाद जो भी चीज आएगा वो क्या आ जाएगा, नीचे आ जाएगा। तो मतलब ये जो 4 है ना, ये जो 4 नंबर जो हम बोल रहे हैं फ्रैक्शन का, ये 4 ऑलवेज बी को डिनोट करेगा। बात क्लियर है? ये 4 किसको डिनोट करेगा ना, बी को डिनोट करेगा, ठीक है। तो बी से ए 25% मोर है, तो 4 से ए, मतलब बी से, मतलब ए बी से क्या है 25% मोर है, तो बी 4 होगा तो ए कितना आ जाएगा, ए जाएगा 5। बात क्लियर है? तो ए का वैल्यू हो गया 5, बी का वैल्यू हो गया 4। अब क्वेश्चन में क्या बोला है, how much percent of B is less than A. अब देखिए बी ए से कितना कम है, 1 कम है। अब देखिए अभी देन किसके बाद है, देन है ए के बाद, तो ए का वैल्यू नीचे बच जाएगा, तो 1/5 इंटू 100, तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका 20%। समझ में आया? तो मतलब बी ए से 20% छोटा है और ए बी से 25% बड़ा है। बात क्लियर है चीज? तो चीज को कैसे करेंगे अब देखिए चीज को, इसको और इलेबोरेटली बोलते हैं।
देखिए कोई भी नंबर का PERCENTAGE दे दिया है, उसका फ्रैक्शन वैल्यू मान लीजिए ट्वेंटी परसेंट दिया है, तो ट्वेंटी परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू क्या होगा आपका वन बाई फाइव होगा। फॉलो कीजिए चीज को, ट्वेंटी परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू होगा वन बाई फाइव। ये जो वन बाई फाइव है ये फाइव किसको डिनोट करता है? फाइव जो नंबर देन के बाद आएगा, जो चीज देन के बाद आएगा या फिर जिसके ऊपर कंपैरिजन हो रहा है, मान लीजिए बी के ऊपर कंपैरिजन हो रहा है या फिर सी के ऊपर कंपैरिजन हो रहा है, ये डिनोमिनेटर वो कंपेयर वाला जो चीज है उसको डिनोट करेगा। बात क्लियर है? मतलब ये आप ऐसे भी बोल सकते हैं, क्वेश्चन में ऐसा बोला है आ, कि अभी कोई चीज का वैल्यू ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज हो रहा है, अभी कोई चीज का वैल्यू ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज हो रहा है, इसका मतलब क्या है, ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज मतलब पहले सौ था अभी एक सौ बीस हुआ है, पहले सौ था अभी एक सौ बीस हो रहा है, तो मतलब इसको हम लोग ऐसे भी बोल सकते हैं ट्वेंटी परसेंट मतलब क्या होता है वन बाई फाइव होता है। पहले पांच था अभी कितना हो रहा है, अभी न्यू हो रहा है छह, तो मतलब ये पांच ओरिजिनल या फिर पहले वाला वैल्यू या फिर जिसके साथ कंपेयर किया जाता है उसको ये डिनोमिनेटर ऑलवेज डिनोट करता है। बात क्लियर है? और ये एक किसको डिनोट करेगा, एक क्या डिनोट करता है, एक डिनोट करता है इंक्रीज को या फिर डिक्रीज को। बात क्लियर है? एक डिनोट करता है इंक्रीज को और डिक्रीज को, मतलब कितना इंक्रीज हो रहा है और कितना डिक्रीज हो रहा है। तो सिमिलरली वही था क्वेश्चन में कि length of A is 25% more than B, तो 25% मोर देन बी है, तो देन किसके बाद है, बी के बाद है, मतलब नीचे क्या है बी है, ऊपर क्या है ए है। बात क्लियर है? तो 25% मोर है मतलब बी 100 होगा तो ए होगा 125, राइट। सिमिलरली क्वेश्चन में क्या बोला है, how much percent of B is less than A, तो अभी लेस कितना है, 25 लेस है ए से बी, तो 25 ऊपर, लेस देन ए बोला है, कंपेयर ए से हो रहा है अभी, ए का वैल्यू कितना 125 इंटू हंड्रेड, ट्वेंटी फाइव से जाएगा 5, 5 से ही जाएगा 20, तो मतलब ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी परसेंट हो गया हम लोग का आंसर। देखिए दोनों से चीज कर रहे हैं, ठीक है। अब देखिए जैसे कि ऐसे 25% या फिर फिफ्टी, ट्वेंटी परसेंट या फिर 50% देगा तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं, हम लोग डायरेक्ट ऐसे भी कर सकते हैं, 100 मान के भी कर सकते हैं। लेकिन जब भी क्वेश्चन में ऐसे दे दिया जाएगा thirty three whole one by three percent या फिर sixteen whole two by three percent, हम लोग क्या करेंगे ना फ्रैक्शन से जाएंगे, तो हम लोगों को चीज समझने में आसानी होगा। अब देखिए सेम क्वेश्चन को हम लोग क्या कर रहे हैं, देखिए चीज को, तो आप लोगों को चीज और भी आराम से क्लियर हो जाएगा। अब देखिए चीज को कैसे कर रहे हैं हम लोग, 25% के जगह हम लोग क्या कर दिया, नाम कर दिया कि 14.28% कर दिया। A is 14.28% more than B है, ठीक है। सेम क्वेश्चन है, how much percent is B is less than A, got it. तो 14.28% का फ्रैक्शन वैल्यू क्या होता है हम लोग जानते हैं, दैट इज 1/7। बात क्लियर है। हम लोग सात किसको डिनोट करेगा, अभी बी को डिनोट करेगा, क्योंकि देन किसके बाद है, देन किसके आगे है, बी के आगे, तो सात हो गया बी। एक क्या बोले थे, इंक्रीज, क्योंकि इंक्रीज क्यों है, मोर वाला वर्ड यूज है, लेस वाला वर्ड यूज होता तब डिक्रीज बोल देते हैं हम लोग, राइट। तब ए कितना होगा, ये हो जाएगा सात प्लस एक आठ, आठ हो गया ए। क्वेश्चन में क्या पूछा है, how much percent of B is less than A. अब देखिए बी सात है, ए आठ है, कितना कम है, एक कम है, ऊपर एक, किसके ऊपर कंपैरिजन हो रहा है, ए के साथ कंपैरिजन हो रहा है, मतलब one by eight into hundred. अच्छा वन बाई एट का मतलब PERCENTAGE जानते हैं कितना होता है। अब देखिए ए से कितना मल्टीप्लाई करने पर सौ के पास जाएगा, ट्वेल्व नाइनटी सिक्स, कितना बचा चार, ऊपर चार नीचे आठ, छोटा करते हैं वन बाई टू, तो मतलब forty twelve point five percent. Clear हुआ चीज कैसे करेंगे? ओके, अब देखिए इसको और एक एग्जांपल से देखते हैं कैसे करेंगे चीज को। मान लीजिए तीन ऐसे लोग हैं, ए बी और सी, तीन लोग हैं, चीज को देखिए, ठीक है। अब लोगों के लिए क्वेश्चन है, पहले एक बार आप लोग बेसिक चीज को समझ लीजिए, उसके बाद क्वेश्चन करेंगे तो चीज और भी आसानी से कर पाएंगे आप लोग। अब देखिए तीन लोग हैं ए बी सी, फॉलो कीजिए। ए है, हम देखिए सिर्फ एब्रिविएट कर रहे हैं, ए है twenty percent more than B, ठीक है। C is twenty percent less than C, sorry B. Question में बोला है how much percent C is less than A. बात क्लियर है, A is twenty percent more than B, C is twenty percent less than B, how much percent C is less than A. Okay, <clears throat> अब देखिए चीज को करते हैं। देखिए बी से ट्वेंटी परसेंट ज्यादा है तो बी, बी को हंड्रेड मान लेते हैं, ट्वेंटी परसेंट ज्यादा मतलब एक सौ बीस। ओके, सी है twenty percent less than B, C B, तो मतलब बी है हंड्रेड जब होगा ट्वेंटी परसेंट कम है, मतलब इसमें कितना होगा अस्सी, सी होगा एट्टी। क्लियर है, ये twenty percent less than B बोला है तो बी से बीस परसेंट कम मतलब एक सौ से बीस कम मतलब अस्सी हो जाएगा। तो how much percent C is less than A, तो कितना कम है सी ए से, दैट इज फोर्टी कम है, तो मतलब फोर्टी ऊपर आ जाएगा। लेस देन पूछा किसके देन, किसके आगे देन है, ए के आगे देन है, तो नीचे क्या हो जाएगा एक सौ बीस इंटू हंड्रेड, फोर्टी से आएगा वन ट्वेंटी, दैट इज थ्री से one by hundred by three कितना होता है thirty three point three three percent, मतलब आंसर हो जाएगा thirty three point three three percent. C is thirty three point three three percent less than A. बात क्लियर हुआ कैसे हो रहा है चीज। अब देखिए ये सेम क्वेश्चन को थोड़ा चेंज करते हैं, सी के जगह बी, बी के जगह सी, ठीक है, सेम क्वेश्चन है। अब इसको कैसे करेंगे देखिए, अब क्वेश्चन में क्या बोला है, A is twenty percent more than B, B is twenty percent less than C. देखिए फॉलो कीजिए, सिंक्रोनाइज करके देखिए, ए से बी जा रहा है, बी से सी जा रहा है, तो हम क्या करते हैं उसको इजी करने के लिए सी को हंड्रेड मान लेते हैं, ठीक है। ए से बी जा रहा है, बी से सी जा रहा है, B is twenty percent less than C बोला है, ठीक है। सी से ट्वेंटी परसेंट लेस है, मतलब बी कितना होगा अभी एट्टी हो जाएगा। बात क्लियर है। <clears throat> अब बोला क्या, A is twenty percent more than B, तो ए से बी का ट्वेंटी परसेंट मोर है, मतलब एट्टी का ट्वेंटी परसेंट मतलब क्या होगा, ज्यादा है, एक सौ बीस बाई हंड्रेड, जीरो से जीरो, जीरो से जीरो कटेगा, कितना होगा नाइन्टी सिक्स होगा। तो मतलब लेस नहीं होगा, लेस और ऐसे लिख देते लेस और मोर, ठीक है, दोनों ही आ जाएगा। नाइन्टी सिक्स हो जाएगा तो ए कितना हो रहा है, नाइन्टी सिक्स हो रहा है, राइट। अब देखिए कितना कम है, सी कितना ज्यादा है, अभी चार ज्यादा है। क्वेश्चन में क्या बोला है, क्वेश्चन में how much percent C is less और मोर देन ए, तो चार ज्यादा है, चार ऊपर चला जाएगा, किसके ऊपर, किसके बाद देन है, ए के, सॉरी किसके आगे देन है, ए के आगे देन है, तो नीचे ए नाइन्टी सिक्स इंटू हंड्रेड, खत्म बात, कुछ नहीं है इसमें। छोटा कर लेते एक बार देख लेते हैं, चार से जाएगा one by twenty four into hundred, ठीक है। तो इसको कैसे करेंगे हम लोग, ट्वेंटी फोर को मतलब चार से मल्टीप्लाई करेंगे नाइन्टी सिक्स आएगा, नाइन्टी सिक्स आएगा तो कितना कम है, नाइन्टी सिक्स हंड्रेड से कम, चार कम है, ऊपर चार नीचे ट्वेंटी फोर, छोटा करते हैं इसको क्योंकि कंपोजिट नंबर है ट्वेंटी फोर, चार से ट्वेंटी फोर छोटा करेंगे वन बाई सिक्स, मतलब हो जाएगा four whole one by six percent. बात क्लियर है, चीज इतना ईजी है, ओके। चलिए दूसरा और एक एग्जांपल देख लेते हैं। अब देखिए इसको ट्वेंटी परसेंट नहीं करेंगे हम लोग, क्या करेंगे ना, कोई फ्रैक्शन वाला चीज को देखेंगे। देखिए चीज को, मान लीजिए A is sixteen whole two by three percent more than B, ठीक है, B is fourteen point two eight percent less than C. Follow कीजिए, A is sixteen whole two by three percent more than B, B is fourteen point two eight percent less than C. देखिए फॉलो कीजिए, ठीक है। अब देखिए sixteen whole two by three percent मतलब कितना होता है, दैट इज वन बाई सिक्स, हम जानते हैं, और फोर्टीन पॉइंट टू एट मतलब कितना होता है, वन बाई सेवन। बात क्लियर। अब देखिए इसमें सिक्स किसको डिनोट करेगा, बी को, और ए कितना होगा तब सात, तो बी जब छह हो रहा है तो ए हो रहा है सात, बात क्लियर है। जब बी छह हो रहा है ए हो रहा है सात। अब बोला B is twenty fourteen point two eight percent less than C, तो मतलब क्या है, सी जब सात होगा, ठीक है, सी जब सात होगा बी कितना होगा ना छह होगा, क्यों छह होगा ना लेस बोला है, राइट, तो बी छह है, सी कितना है सात है। बात क्लियर है। अब देखिए बोला क्वेश्चन में how much percent C is less और मोर देन ए। अब देखिए कोई चेंजेस है, ए भी सात है बी भी सात है, मतलब जीरो चेंज है, मतलब अनचेंज हो जाएगा आंसर, ठीक है, कोई लेस भी नहीं है कोई स्मॉल भी नहीं है, दोनों सेम है। बात क्लियर है कैसे इसको हैंडल करना है चीज, बहुत ईजी है चीज, बहुत ही ईजी है, ठीक है। आपको सिर्फ फ्रैक्शन से आपको खेलना है। जब भी क्वेश्चन में ऐसा देगा 14.283%, 14.28%, जब क्वेश्चन में फ्रैक्शन देगा आप भी फ्रैक्शन कीजिए, ठीक है। क्वेश्चन आपको पत्थर मारेगा, आपको ढील मारेगा तब पत्थर मारिए क्वेश्चन को, ऐसा बात है, ठीक है। क्वेश्चन इजी होगा आप इजी से कीजिए, क्वेश्चन टफ देगा फ्रैक्शन से कीजिए, कोई बात नहीं, आपको आंसर सेम आना चाहिए और कुछ नहीं है। बात क्लियर है, ठीक है। चलिए और एग्जाम्पल से देखते हैं चीज को, सिर्फ एग्जाम्पल देखेंगे आराम से हो जाएगा। PERCENTAGE कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, अरिथमेटिक अरिथमेटिक कुछ बात नहीं है, सिर्फ आपको कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए। कंसेप्ट क्लियर नहीं होगा तो खत्म बात। सिर्फ कंसेप्ट को क्लियर होना चाहिए, कंसेप्ट को जबरदस्त कीजिए। इसको कर देते हैं आपको, अ, 14.28%, इसको कर देते हैं 11.11%, देखिए, ठीक है। अब बोला है क्या A is 14.28 same question में, how much percent of C is more और लेस देन ए, ठीक है। फॉलो कीजिए चीज को, हम सिर्फ क्वेश्चन को घुमा रहे हैं, ठीक है। यही क्वेश्चन आपको एग्जाम में देगा, हम सिर्फ क्वेश्चन को घुमा रहे हैं वेरियस टाइप से, तो आप लोगों को चीज को समझ में आ जाए। अब देखिए 14.28% मतलब कितना होता है, वह वन बाई सेवन होता है, ठीक है। 7 किसको डिनोट करेगा ना, बी को डिनोट करेगा, तो ए कितना होगा, 8 होगा, क्योंकि क्या बोला है आपको, मोर बोला है। बहुत बढ़िया, 7, ये 8 हो गया, खत्म। अब क्या बोला, 11.11% लेस देन बी बोला है, तो 11.11% मतलब वो क्या होता है, वन बाई वन इलेवन होता है, सॉरी वन बाई नाइन होता है, ज्यादा लिख दिया जल्दी से, तो वन बाई नाइन होगा। तो क्या बोला, लेस बोला है, तो मतलब ये क्या होगा, देन बी में बी, बी नाइन है तो सी कितना होगा, 8 होगा सी। बात क्लियर है, तो बी नाइन है, सी 8 है। अब एक चीज फॉलो कीजिए, तो 7 है 9 है, दोनों सेम नंबर नहीं है, तो इसको क्या करना पड़ेगा, सेम करना पड़ेगा। इसको 9 से गुना करते हैं, इसको 7 से गुना करते हैं। जब इसको 9 से गुना करेंगे तो इसको भी 9 से गुना करना पड़ेगा, जब इसको 7 से गुना करेंगे तो इसको भी 7 से गुना करना पड़ेगा। तो नंबर कितना आ जाएगा, ये 72, या कितना आ जाएगा 56। आप देखिए तो सी, अ, ए से कितना कम है, यानी 72 माइनस 56, छः, छः 16 कम है, तो 16 है, सी कम, किसके ऊपर कम है, देन बोला है ए, तो मतलब नीचे क्या हो जाएगा 72 इंटू 100, ठीक है, चार से जाएगा चार से सोलह, एटीन, टू से जाएगा टू, ये नाइन, तो two by nine into hundred, one by nine क्या जानते हैं हम लोग, two by nine into hundred, one by nine जानते हैं हम लोग इलेवन पॉइंट वन वन परसेंट, तो टू बाई नाइन हो जाएगा आपका twenty two point two two percent. बात क्लियर है, चीज इतना इजी है, चीज इतना ही इजी है, ठीक है, ओके। तो आई गेस सब लोगों को PERCENTAGE का जो कंसेप्ट है थोड़ा बहुत क्लियर हुआ है, ठीक है। हम इसके ऊपर क्वेश्चन नेक्स्ट सेशन में लेके जाएंगे। तो आज के लिए इतना ही, वीडियो और लंबा नहीं करेंगे ना आप लोग बोर हो जाएंगे, ठीक है। आप लोग वीडियो को अच्छे से देखिए, बार बार आपका बैक सामने करके भी देखिए, जिसको आराम से समझ में आ जाएगा, ठीक है। हम लोग इसके ऊपर फिर से डिस्कस करेंगे, नेक्स्ट सेशन एक रखेंगे आप लोगों के लिए, कोई प्रॉब्लम का बात नहीं है, ठीक है। तो आज के लिए वीडियो इतना ही, ठीक है। कोई वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो आप लोग प्लीज एक लाइक कर दीजिए, ठीक है। दोस्तों का शेयर करना मत भूलिए, क्योंकि शेयर ही पावर है। हम लोग इतना जोर जोर से चिल्ला चिल्ला के पढ़ा रहा है आप लोगों के लिए, इसी पढ़ा रहा है क्योंकि एक अच्छा व्यू मिल जाए, थोड़ा ज़्यादा लाइक मिल जाए तो मोटिवेशन मिलता है, और कुछ नहीं है, और कुछ नहीं है, ठीक है। तो अब आज के लिए इतना ही। तो thank you everyone, thank you class.